नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI Exam Solutions में। दोस्तों आज हम cell and battery का पार्ट फोर कंप्लीट करने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, dash is the process of plating a layer of any metal on other material by passing an electric current. Dash विद्युत धारा प्रवाहित करके किसी धातु की परत को अन्य सामग्री पर चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? A electroplating, B electrofacing, C electrochemical and D galvanization. दोस्तों इलेक्ट्रोप्लेटिंग वो प्रक्रिया होती है जिसमें हम मेटल की थिन लेयर को दूसरी एक मेटल की लेयर पर या दूसरी एक कंडक्टिव सरफेस पर चढ़ाते हैं by using the electricity. Electroplating को दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, एक है इलेक्ट्रो और दूसरा है प्लेटिंग। इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रो का मतलब होता है यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट, ये एक प्रोसेस है। और प्लेटिंग क्या यहाँ पे सिग्निफाई कर रहा है? प्लेटिंग ये सिग्निफाई कर रहा है कि हम किसी एक मटेरियल पे किसी दूसरे मटेरियल की एक लेयर चढ़ा रहे हैं, इसे बोला जाता है प्लेटिंग। अब इसके मेन पर्पस क्या क्या है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग किसी भी मटेरियल को कोरिजन से बचाता है। हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग की मदद से एक ऐसे मटेरियल में जिसमें कोरिजन हो रहा हो, जिसमें जंग लग रही हो, उसमें प्लेटिंग कर सकते हैं, एक परत चढ़ा सकते हैं एक ऐसे मटेरियल की जो जंग रोधक हो। जैसे आपने कई बार देखा भी होगा, जैसे कार के पंपर्स होते हैं उसमें हम क्रोम की प्लेटिंग कर देते हैं, तो जो क्रोम बनाया जाता है वो बेसिकली इलेक्ट्रोप्लेटिंग के द्वारा बनाया जाता है। दूसरा इसका काम है डेकोरेशन करने का। डेकोरेशन इन द सेंस, जब हम किसी ज्वेलरी में, किसी कटलरी में या किसी अन्य ऑब्जेक्ट में किसी एक प्रीमियम ऑब्जेक्ट की प्लेटिंग कर दें, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास चांदी है और हम उसमें सोने की परत चढ़ाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर देंगे जिसकी मदद से हम चांदी पर सोने की परत को चढ़ा सकते हैं। तो अब जो चांदी है वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव हो गया है, काफी ज्यादा डेकोरेटिव हो गया है, तो ये डेकोरेशन के काफी ज्यादा काम आता है। अब इलेक्ट्रोप्लेटिंग की एप्लीकेशन क्या है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग को ऑटोमोबाइल में यूज करा जाता है, जैसे कि मैंने बताया था कि कार के बम्पर में हम क्रोम का यूज करते हैं तो क्रोम प्लेटिंग करी जाती है और अदर कार के पार्ट को या अदर व्हीकल के पार्ट को रस्ट प्रूफ बनाया जाता है। इसका इस्तेमाल एयरप्लेन में भी किया जाता है, इसका इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक्स में भी किया जाता है, गोल्ड प्लेटिंग करी जाती है इलेक्ट्रिकल कनेक्टर में टू इंप्रूव इट्स कंडक्टिविटी। इससे ज्वेलरी बनाई जाती है और इससे कुछ खिलौने भी बनाए जाते हैं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number A electroplating. Question number thirty two है, the material which is to be electroplated, वह सामग्री जिसे इलेक्ट्रोप्लेट किया जाता है वो क्या होता है? A can be connected to either cathode और anode, is freely kept in the electrolyte tank, C is connected to the terminal of the cathode and D is connected to the terminal of the anode. दोस्तों इलेक्ट्रोप्लेटिंग एक प्रोसेस है जिसमें हम किसी भी मेटल की एक लेयर को दूसरे मेटल पे चढ़ाते हैं। ये चीज आपको ऑलरेडी क्लियर हो चुकी होगी। अब इसमें भी दो चीजें होती हैं, एक तो इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन होगा बेसिक है, एक कैथोड होगा, एक एनोड होगा। कैथोड वो मटेरियल है दोस्तों जिसमें रिडक्शन होता है, या इसको ये कह सकते हैं जिसमें हमें प्लेटिंग करनी है, प्लेटिंग टू बी डन, वो होता है आपका कैथोड। इसका मतलब ये हुआ जो पॉजिटिवली चार्ज आयन होते हैं जिसे कैटायन बोलते हैं, वो कहाँ पे अट्रैक्ट होंगे? वो कैथोड की तरफ अट्रैक्ट होंगे और कैथोड क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा। और एनोड क्या होता है, जिसके माध्यम से इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती है, जिसके द्वारा हमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी होती है या जिसकी लेयर हमें दूसरे एक मटेरियल पर चढ़ानी होती है, वो होता है एनोड। और एनोड में क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है।
एनोड से क्या होते हैं, एनोड से इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं और वो इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन में डिसॉल्व होते हैं। तो जिस मटेरियल को हमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग करना होता है वो होता है हमारा cathode terminal. So option number C इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, before starting electroplating what action is to be necessarily taken. Electroplating शुरू करने से पहले क्या कार्रवाई करना आवश्यक होता है? A buffing, B soldering, C cleaning and D polishing. अगर हमें किसी मटेरियल को इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी है तो हमें पहले मटेरियल को क्लीन करना होगा। हम मटेरियल को क्लीन करते हैं, उसके डर्ट पार्टिकल को रिमूव करते हैं, उसकी डस्ट हो गया, ग्रीस हो गया, अदर कंटेमिनेंट्स हो गए, उनको हम रिमूव करते हैं। और क्लीनिंग को हम अलग अलग मेथड से कर सकते हैं, by using soap and water, या अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग कर सकते हैं, या वेपर डिक्रीजिंग भी इसमें कर सकते हैं। डिग्रीजिंग क्या होता है, अगर किसी भी एक मेटल में कोई ऑयल का ट्रेस रह जाए या कोई ग्रीस का ट्रेस रह जाए तो उसको रिमूव करने के लिए हम यूज करते हैं डिग्रीजिंग एजेंट। तो इससे ये पक्का हो जाता है कि कोई भी जो एक मेटल है वो पूरी तरीके से कंटेमिनेंट फ्री हो चुका है। और लास्ट प्रोसेस क्या होती है, हम किसी भी इनऑर्गेनिक कोटिंग को रिमूव करते हैं। कोई भी ऐसी इनऑर्गेनिक कोटिंग जैसे रस्ट हो गया, ऑक्साइड हो गया, या कोई भी ऐसी कोटिंग जो सरफेस पे जमा रह जाती है उसको हमें रिमूव करना होता है, तभी आपका जो मेटल है पूरी तरीके से क्लीन हो पाएगा। इसके लिए हम कोई केमिकल कंपाउंड का यूज कर सकते हैं, केमिकल सॉल्यूशन का यूज कर सकते हैं, मैकेनिकल मेथड के थ्रू कर सकते हैं। तो अलग अलग मेथड से हम इनऑर्गेनिक कोटिंग को रिमूव करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग शुरू करने से पहले क्लीनिंग करते हैं। सो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 34 है, electroplating is used for. Electroplating का उपयोग किसके लिए किया जाता है? क्वेश्चन थोड़े सेम लगेंगे और अभी इजी लगेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन एक क्रमबद्ध तरीके से चल रहे हैं, लेकिन जब आप एग्जाम में देंगे तो ये क्वेश्चंस काफी ज्यादा आपको अलग अलग दिखेंगे क्योंकि एक आध क्वेश्चन आएगा, दो चार ही क्वेश्चन आएंगे आपको सेल से। तो आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितनी बार पढ़ेंगे, उतना ज्यादा आपके लिए बेनिफिट होगा। तो अभी आपको फिलहाल ये क्वेश्चन ईजी लग रहे होंगे, लेकिन फ्यूचर में आपको ये क्वेश्चन काफी ज्यादा काम आने वाले हैं। इसलिए मैंने जितने भी पॉसिबल क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे पॉसिबल क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लाने की कोशिश कर रहा हूँ। ऑप्शन नंबर ए है इसका replacement of worn out material, option B है protection of metal against corrosion, option C है giving a shining appearance to article, और ऑप्शन डी है नन ऑफ द अबव। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग को किस किस पर्पस के लिए यूज करा जाता है? पहला तो पर्पस हम पहले ही पढ़ चुके थे, हम किसी भी मेटल को कोरिजन से या जंग से बचा सकते हैं। दूसरा इसका फायदा क्या होता है, ये एक रिफ्लेक्टिंग प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। जैसे हम क्रोम मटेरियल का यूज करते हैं, और कौन कौन से रिफ्लेक्टिव सरफेस होते हैं, सिल्वर आपका एक बहुत अच्छा रिफ्लेक्टिव सरफेस होता है। रिफ्लेक्टिव सरफेस का मतलब यहाँ से शाइनिंग सरफेस से है, और इसका इस्तेमाल आमतौर पर कार हेडलाइट, बम्पर, मिरर में इस्तेमाल करा जाता है। और ये किसी भी आर्टिकल को शाइनिंग अपीयरेंस देता है। आर्टिकल इन द सेंस किसी भी मेटल को, किसी भी ऑब्जेक्ट को ये शाइनिंग अपीयरेंस देता है। शाइनिंग अपीयरेंस का मतलब यहाँ पे डेकोरेशन है, ज्वेलरी हो गई, गोल्ड हो गया, निकल हो गया, ये क्या है, ये काफी ज्यादा अट्रैक्टिव मेटल्स हैं और ये वॉर्न आउट मेटल्स को भी कुछ हद तक बचा सकता है। वॉर्न आउट मेटल वो मेटल होते हैं जो काफी घिस जाते हैं, खराब होने की कगार पर होते हैं, तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग उसके लिए भी इस्तेमाल की जाती है। सो इसका राइट आंसर होगा option number D, all of the above.
लास्ट वाला option none of the above की जगह ऑल ऑफ द अबव आना चाहिए। इसको मैं करेक्ट कर दूंगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 35 है, the electroplating is an example for the dash of the electric current. Electroplating विद्युत धारा के डैश के लिए एक उदाहरण है। A physical effect, B magnetic effect, C chemical effect and D none of the above. Electroplating किसका एग्जाम्पल है? Electroplating chemical effect of electric current का एग्जाम्पल है। इसका हिंदी में अनुवाद करें तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का एक उदाहरण है। तो अलग अलग इफेक्ट होते हैं, जैसे फिजिकल इफेक्ट होता है। फिजिकल इफेक्ट क्या होता है? जब भी कोई एक ह्यूमन बॉडी किसी भी बेयर करंट कैरिंग कंडक्टर को, नंगे तार को टच कर ले, वो क्या होता है? वो फिजिकल इफेक्ट होता है। तो उस केस में क्या होता है, करंट आपकी बॉडी से फ्लो करता है जिससे आपको शॉक लग सकता है। मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होता है? जब एक करंट किसी कॉइल से पास करे और वो मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करे, उसे बोला जाता है magnetic effect of electric current. Chemical effect क्या होता है? जब हम एक इलेक्ट्रिक करंट को किसी भी एक इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन से पास करते हैं तो एक केमिकल प्रक्रिया होती है जिसको बोला जाता है chemical effect of electric current. इसके एग्जांपल है electroplating, cells and battery, charging, refining, refining of metal. ये किसके एग्जांपल है? ये chemical effect of electric current के एग्जांपल है। हीटिंग इफेक्ट में क्या होता है? जब हम किसी भी इलेक्ट्रिक करंट को पास करते हैं किसी भी एक कंडक्टर से तो हीट प्रोड्यूस होती है उस कंडक्टर में, किसकी वजह से? रेजिस्टेंस की वजह से। तो इसे बोला जाता है heating effect of electric current. इसके एग्जांपल है soldering iron, electrical kettle, electrical welding. तो ये किसके एग्जांपल है? हीटिंग इफेक्ट के एग्जांपल है। सो इसका राइट आंसर होगा option number C, chemical effect. Question number 36 है, what factor affect electroplating. Electroplating को कौन से कारक प्रभावित करते हैं? A surface area, B material type, C temperature and D all of the above. Electroplating को कई सारे फैक्टर प्रभावित कर सकते हैं। पहला फैक्टर है सरफेस एरिया। तो जिसको हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर रहे हैं तो कैथोड जो टर्मिनल है उसकी हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं तो किस पे डिपेंड करता है? वो सरफेस एरिया पे डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि अगर सरफेस एरिया ज्यादा होगा कैथोड का तो हमें ज्यादा इलेक्ट्रिकल करंट की रिक्वायरमेंट होगी ताकि प्रॉपर कोटिंग हो सके। जितना कम आपका सरफेस एरिया होगा, जितना कम आपका क्षेत्रफल होगा, हमें उतने ही कम इलेक्ट्रिकल करंट की रिक्वायरमेंट होगी। नेक्स्ट है मटेरियल टाइप। अब हम किस तरह के मटेरियल को इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर रहे हैं ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि हर एक मटेरियल का अपना एक डिपोजिशन रेट होता है। किस रेट से कैथोड पे मेटल की परत चढ़ रही है वो आपका मटेरियल टाइप पे डिपेंड करता है। किसी मटेरियल में प्लेटिंग बहुत फास्ट हो जाएगी, किसी मटेरियल में प्लेटिंग स्लो होगी। इस totally depends on material type. Next है टेम्परेचर। टेम्परेचर भी काफी हद तक इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस को प्रभावित करता है, क्योंकि जब टेम्परेचर हाई होगा तो कंडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, जिससे डिपोजिशन रेट बढ़ जाता है, क्योंकि आयन का डिफ्यूजन काफी इजीली हो पाता है। लेकिन अगर टेम्परेचर काफी ज्यादा हो गया तो उससे एक और प्रॉब्लम हो सकती है, अनइवन प्लेटिंग हो सकती है, बर्निंग हो सकती है। तो इन चीजों का भी हमें ख्याल रखना पड़ता है। तो ये तीनों जो फैक्टर हैं वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं in electroplating. So option number D all of the above इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 37 है, which of the following acid is commonly used in the electroplating and metal finishing industry. निम्नलिखित में से कौन सा एसिड आमतौर पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग और धातु परिष्करण उद्योगों में उपयोग किया जाता है? A sulphuric acid, B hydrochloric acid, C nitric acid and D methane sulphonic acid. दोस्तों इलेक्ट्रोप्लेटिंग में पहले कौन सा एसिड यूज होता था? वो होता था फ्लोरोबिक एसिड, और उसको अब किसने रिप्लेस कर दिया है? उसको मीथेन सल्फोनिक एसिड ने रिप्लेस कर दिया है, क्योंकि मीथेन सल्फोनिक एसिड की कुछ अच्छी प्रॉपर्टीज होती हैं। क्या क्या होती है? इसकी कंडक्टिविटी काफी ज्यादा अच्छी होती है, अब क्योंकि मीथेन सल्फोनिक एसिड का आयन डिफ्यूजन काफी अच्छा होता है, इसकी वजह से इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी काफी हायर होती है। इसमें थर्मल स्टेबिलिटी भी काफी अच्छी होती है। Methane sulphonic acid high temperature पे भी काफी ज्यादा स्टेबल रह सकता है, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग होगी वो काफी ज्यादा इवन होगी और इसमें कोरिजन भी कम होता है। अगर हम इसे कंपेयर करें फ्लोरोबिक एसिड से तो मीथेन सल्फोनिक एसिड कम कोरोसिव होता है as compare to fluoroboronic acid. तो इसी वजह से इसका लाइफ स्पैन काफी ज्यादा होता है और ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी होता है। तो दोस्तों option number D methane sulphonic acid इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 38 है, the voltage apply to the electrode for electroplating is in the range of. Electroplating के लिए इलेक्ट्रोड पर लागू वोल्टेज की सीमा क्या होती है? A 24 volt to 48 volt, B 24 volt to 48 volt DC, C 1 volt to 6 volt DC and D 1 volt to 6 volt AC. दोस्तों इलेक्ट्रोप्लेटिंग में जो वोल्टेज रेंज होती है वो होती है 1 वोल्ट से 6 वोल्ट, और कौन सी? डीसी वोल्टेज, क्योंकि वोल्टेज क्या है, एक ड्राइविंग फोर्स है किसी भी इलेक्ट्रोप्लेटिंग रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए। ये एक नेसेसरी एनर्जी प्रोवाइड करता है ताकि मेटल आयन मूव कर सके। अगर हम वोल्टेज रेंज को इस रेंज में रखेंगे, 1 वोल्ट से 6 वोल्ट की रेंज में रखेंगे, तो जो मेटल डिपोजिशन होगा वो काफी ज्यादा एफिशिएंट होगा। अगर वोल्टेज काफी कम हुआ तो उस केस में क्या होगा, जो ड्राइविंग फोर्स मिल रहा है, जो एक्चुअल फोर्स मिल रहा है आयंस को मूवमेंट के लिए, वो नहीं मिल पाएगा और इलेक्ट्रोप्लेटिंग अच्छी तरीके से नहीं हो पाएगी। अगर वोल्टेज हमने ज्यादा कर दिया तो उस केस में क्या होगा, उस केस में हाइड्रोजन गैस काफी ज्यादा बनेगी, जो क्या करेगी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग को डिस्टर्ब कर देगी। और हाई वोल्टेज क्या कर सकता है, एक्सेसिव हीट जनरेट कर सकता है, जिससे ऑब्जेक्ट डैमेज हो सकता है या ऑब्जेक्ट बर्न हो सकता है। और नॉमिनल वोल्टेज अलग-अलग चीजों पर भी डिपेंड करता है, जैसे हम किस मेटल की प्लेटिंग करने वाले हैं, इलेक्ट्रोलाइट का क्या कंपोजिशन है और हम किस रेट से प्लेटिंग करना चाहते हैं। बहुत ज्यादा प्रिसाइज प्लेटिंग करना चाहते हैं तो हमें उस हिसाब से वोल्टेज देना पड़ेगा। अगर हमें एक नॉर्मल प्लेटिंग चाहिए तो हम एक हाई वोल्टेज भी दे सकते हैं, क्योंकि हाई वोल्टेज में क्या होगा, हीट जनरेट होगी, हीट जनरेट से क्या होगा, डिफ्यूजन प्रोसेस फास्ट होगी, डिफ्यूजन प्रोसेस फास्ट होगी तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग जल्दी हो जाएगी। So option number C 1 volt से 6 वोल्ट डीसी इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 39 है, which of the following application of electrolysis is not covered under electrodeposition. Electrolysis का निम्नलिखित में से कौन सा अनुप्रयोग इलेक्ट्रोड जमाव के अंतर्गत नहीं आता है? A electropolishing, B electrofacing, C electroplating and D electroforming. दोस्तों इलेक्ट्रोपॉलिशिंग इलेक्ट्रोडिपोजिशन के अंडर में नहीं आता है। और पहले हम देख लेते हैं इलेक्ट्रोडिपोजिशन क्या होता है। इलेक्ट्रोडिपोजिशन एक वो टेक्निक होती है जिसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज करके किसी एक मेटल लेयर पर किसी मेटेलिक या नॉन मेटेलिक सरफेस की कोटिंग करते हैं। इलेक्ट्रोफेसिंग क्या होता है, ये भी एक मेटल को कोटिंग करने का प्रोसेस होता है जिसमें हम हार्डर मेटल का यूज करते हैं फॉर इलेक्ट्रोडिपोजिशन। और इसके फायदे क्या होते हैं, ये काफी ज्यादा वेयर रेजिस्टेंस होता है और काफी ज्यादा कोरिजन रेजिस्टेंस भी होता है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कई बार। इसमें हम किसी भी एक मेटल लेयर पर मेटेलिक या नॉन मेटेलिक लेयर की परत चढ़ा देते हैं। और इसके क्या फायदे हैं, कोरिजन रेजिस्टेंस होता है, रिफ्लेक्टिव सरफेस होता है, वॉन मेटल को हम रिस्टोर कर सकते हैं और इसका एस्थेटिक लुक होता है। इलेक्ट्रोपॉलिशिंग क्या होता है, ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग का अपोजिट होता है। हम इलेक्ट्रिसिटी की मदद से जो थिन लेयर बनाई हुई है उसको रिमूव करते हैं। तो इलेक्ट्रोपॉलिशिंग Is opposite of electroplating. Electroplating में हमने थिन लेयर को चढ़ाया और इलेक्ट्रोपॉलिशिंग में हमने उस थिन लेयर को हटाया। इलेक्ट्रोफॉर्मिंग में क्या करते हैं हम, हम एक मेटेलिक रिप्लिका क्रिएट करते हैं और एक बिल्कुल न्यू ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर देते हैं या न्यू मेटल को क्रिएट कर देते हैं। सो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रोपॉलिशिंग इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 40 है, what is the colour of negative plate of a lead acid battery under a fully discharge condition. पूर्णतः डिस्चार्ज अवस्था में लेड एसिड बैटरी की नेगेटिव प्लेटों का रंग कैसा होता है? A dark chocolate brown, B goldish brown, C pure white and D slate grey. दोस्तों लेड एसिड बैटरी में दो मेन प्लेट्स होती हैं, एक पॉजिटिव प्लेट होती है, एक नेगेटिव प्लेट होती है। पॉजिटिव प्लेट बनी किसकी होती है? वो लेड परऑक्साइड की बनी होती है और फुल्ली चार्ज स्टेट में जो पॉजिटिव प्लेट का कलर होता है वो होता है डार्क ब्राउन। और नेगेटिव प्लेट किसकी बनी होती है? ये लेड की बनी होती है। और फुल्ली चार्ज कंडीशन में नेगेटिव प्लेट ग्रे अपेयर होती है या स्लेट ग्रे अपेयर होती है, लेकिन इनका कलर डिस्चार्ज कंडीशन में अलग होता है। डिस्चार्ज कंडीशन में नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्लेटों का कलर प्योर व्हाइट होता है। और डिस्चार्ज कंडीशन में एक और चीज होती है, डिस्चार्ज कंडीशन में नेगेटिव और पॉजिटिव प्लेट में क्या बनता है? लेड सल्फेट बनता है, P B S O four. तो फुल्ली डिस्चार्ज प्लेट में नेगेटिव प्लेट किस रंग की होती है? वो प्योर व्हाइट रंग की होती है। सो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट ऑप्शन होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।